बजरंग टीवी कहानी पुराणों की जोती आस्था की मित्रों तुम सब कहों मैं सुग्रीव भहिया के पास होकर आता हूँ अभी नहीं बस लद्दू की एक था लौन फिर तुम चले जाना सुग्रीव भहिया के पास हम्म अच्छा ठीक है अरे ये क्या हो रहा है हम निरंत लड्डू बनाते जा रहे हैं और लड्डू की थाली बढ़ ही नहीं रही है कई हनुमान तो नहीं किन्तो हनुमान तो इथर है ही नहीं मेरे भाई बहुत बड़ी भूल हो गई है मुझ से बुद्धी ब्रश्ट हो गई थी मेरी जो मैंने किसी और के कहने पर अपने ही आनुज को इतनी पीड़ा दी लड्जित हो मैं अपने कृत पर नहीं नहीं सुग्रेव द्रिष्टी भी नहीं मिला पाऊंगा मैं तुमसे ना मा भाई कहलाने के योगिरा और नहीं पुत्र इन पापी हाथों से मैंने अपने पिताश्री को बंदी ग्रिह में डाल कर बंदी बना दिया अपनी मा को इतना दुफ पहुँचाया मा पापी है ये हाथ इनी हाथों से मैंने तुम परवार किया है ऐसे हाथों को तो नश्टी हो जाना चाहिए ऐसे हाथों को तो नश्टी हो जाना ही अच्छा है भाईया ऐसा मत करिये भाईया इनी हाथों ने तो मुझे इस नहीं दिया है कितने संकटों से बचाया है मुझे मेरी कर्णी ने मुझे अकेला कर दिया है बहुत अकेला कर दिया है मुझे सुग्रेव मेरा भाई मेरी माता मेरे पिताशरी सब के होते हुए भी कोई नहीं है मेरे साथ ऐसे जीवन से तो मृत्विव अच्छी है नहीं भाईया ऐसा मत कहिए भाईया सत्ता के लोब का आवरण पढ़ गिया था मेरे नेत्रों पर कौन मित्र है कौन शत्रू कौन अपना है कौन पराया इन सब का भेदी नहीं कर पारे थे मेरे नेत्र लंकेश जैसे राक्षस राज को अपना हिदे शिमान बठा मैं और हनुमान जैसे सब के संकट हरने वाले को अपना शत्रू और परिणाम देखो पूड़ते आएगा की हो गया हो मैं सुग्रीव मुझे अपने हृदे से लगा कर मेरे अश्रू पोच कर संतप्त रिदे की पीडा कम करने वाला कोई नहीं है सुग्रीव कोई नहीं बचा आज बस भाईया बस जदी सत्य में आपका रेदे परिवर्तन हो गया है तो भाईया मैं क्या हम सभी आपके साथ हैं भाईया कौना तो तुम मेरे वाली भाईया नहीं हो तुम मेरे वाली भाईया के पास ही ले जाने आया हूँ तुम मुझे इस प्रकार यहां से नहीं ले कर जा सकते मै असुर शिलपी माई का पुत्र माया भी हूँ माया भी की माया से कोई पार ना पाया माया भी माया भी को कोई कुछ भी करने से रोग नहीं सकता तुमारा वो हितेशी वानर भी नहीं माँ ये क्या हुआ अच्छा तो अब तुमने अद्रिश्य होना भी सीख लिया माँ अद्रिश्य होने का क्या लब आपने तो फिर भी हनुमान को पकड़ लिया माँ माँ हूँ मैं तम्हारी उत्र अद्रिश्य हो या कहीं चुपा हुआ हो मा को उसकी उपस्थिती का ग्याद हो ही जाता है और मैं तुमसे पहले भी कह चुकी हूँ न अपती दिव्य शक्तियों का प्रयोग तभी किया करू जब बड़ी आवशक्ता हो ऐसी क्रीडा के लिए नहीं पुत्र अच्छा अच्छा थीक है आप कान तो छोड़िये माता मन अंतर अखियानी सुतकर लीला वह पहिचानी दे उपदेश सजग जग हीता रामकाज लगिशति पुनीता करत मारुति छमाया चना लीला धर की सुहावन महिमा जग देख है यह पावन लीला माता भावन जग प्रियसीला नई शक्ति क्या मिली? तुम्हारे उपद्रव आरंभ हो गए माँ, शमा कर दीजे ना हनुमान ने यह अपने मित्रों के लिए किया अच्छा अच्छा इस बार तो छोड़ देती है को नमा ऐसा किया तो कड़ा दंड दूगी अच्छा आप अपने हनुमान को दंड देंगी अपने पुत्र को दंड देंगी माँ माँ, कुछ लड़ू तो दे दीजे हाँ, सुग्री भाया को भी भूक लगी होगी ना चलो मुझ महानतम वाली के अनुच्छ चलो तुम मुझे इस प्रकार बलपूरवक ले जाने का प्रयास मत करो तुम्हारा परिचे अभी तक हनुमान के साथ हुआ नहीं है यदि मैंने उसे पुकार ली और वो यहां आ गया तो तुम यहां से जा भी नहीं पाऊगे तुम्हें मुझे वो वानर भी नहीं बचा सकता चलो अच्छा अनुमान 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 चलो अनुमान सुग्री भाईय पुका रहे है अनुमान अवर्शे वो किसी संकट में होंगे उस वानर के अने से पूर्ण मैं तुम्हें यहां से लेकर चला जाऊंगा माया भी की माया कोई पार नहीं पाया सुग्री भाईया सुग्री भाईया सुग्री भाईया सुग्री भाईया सुग्री भाईया सुग्री भाईया सुगरी बाईया कहां चले गए सुगरी बाईया मैं अने अभी तह यहां छोड़कर गया था विचित्रबाद है कहां गया सुगरी धर्दी में समा गया या वायू में विलीन हो गया सुगरी उसका तो कोई चिन है तक नहीं दिखाई दे रहा सुगरीव कहां है मेरा पूत्र कहां है मेरा पूत्र सुगरीव अनुमान तुमने तो उसकी रक्षा का दाइत भी लिया था ना सुगरीव की सुरक्षा का पूत्तर दाइत मैं लेता हूँ अता मेरे जीवित रहते सुगरीव का कोई आयत नहीं कर पाएगा और पिताश्री की वचन की रक्षा करने के लिए हनुमन कोई भी संकट का सामना करने के लिए प्रस्तुत है और सूरे बेग की शक्ति का सूरक्षा कवच में बनाया था उसके चारोव तो फिर वो कहां जा सकता है महारानी मा यही तो मैं भी सोच रहा हूं मेरा यह बनाया गया सूरक्षा चक्रत वाभेद्य है सुग्री भाया के सुएच्छा के बिना उन्हें कोई यहां से बाहर नहीं ले जा सकता फिर वो कहां चले गए माया वी कि माया कोई पार ना पाया अनुमान मैं तुम्हारे सुरक्षा चक्र के भीतर नहीं जा सकता था तो मैंने अपने आसुरी शल से सुग्रीव को बाहर आने के लिए वाद्य कर दिया अब वो मेरा बंदी है सुग्रीव माया वी कहां ले जा रहे हो मेरे भाया सुग्रीव को किश्किन्दा और कहां महराज वाली के पास यति सुग्रीव को जीवित देखना चाहते हो तो महराज वाली के पास आकर शमायाचना करो वो सुग्रीव पर दयाकर इसे प्राण दंड ना दें हु़्षा हघँभ हए सागर हएँ तो ग्रेंग! महारानी मा, मुझे ख्षमा कर दीचे यदि मुझे उस आसूरी चल का तनिकसा भी आभास होता, तो मैं सुग्री भाईया को एक शंड के लिए भी एकाकी छोड़ कर नहीं जाता मुझे दाभास होता है और दभू अचुर, मेरे इस सुरक्षा चक्रे से सुग्री भाया को कदा भी बाहर नहीं निकाल पाता मरत दूप मैं क्या आत अरूआ तलिया भागिन मा हूँ मैं मेरा एक पुत्र, दूसरे पुत्र के साथ शत्रुबन द्यवार करके उसके प्राण हरना चाहता है और वाली ने कहा था कि वो सुग्रीव को जीवित नहीं रह ले देगा यदि उसे नहीं रोका गया तो अवश्य ही वो सुग्रीव का सहार कर देगा अनुमान अब कैसे रक्षित होगा सुग्रीव, कैसे रक्षित होगा चिंता मत कीजे महारानी जी, सुग्रीव को कुछ नहीं होगा महारानी अंजिना, आप तो स्वेह में एक मा है आप मेरा और एक मा का दुख समच सकती है जब सुग्रीव हनुमान द्वारा बनाये गए सुरक्षा चक्र में सुरक्षित में ही रह सका महाँ वाली के क्रोड से रक्षा कौन करेगा महारानी महाराज केसरी जी ने वचन दिया था मुझे कि यहाँ मेरे पुत्र को किसी परकार की कोई हानी नहीं होगी सुग्रीव की सुरक्षा का उत्तरदाय तो मैं लेता हूँ मैं वाली के चड़लों में अपना राज मुकट रख दूँगा किंतु सुग्रीव को कुछ नहीं होने दूँगा आप तो जानती ही हैं कि वानर राजा आपने प्राण त्याग देगा किंतु अपना मुकट किसी के चर्णों में नहीं रखेगा अता मेरे जीवित रहते सुग्रीव का कोई आयत नहीं कर पाएगा खंडित हो गया मेरा विश्वात इतनी कड़ी सुरक्षा को भेद कर पासर मेरे पुद्र को यहां से ले गया अनुमा तुम तो संकट मोचन हो सब के संकट ढरते हो किंतु तुम भी मेरे पुद्र अपने अग्रज समान सुग्रीव को साकुशल नहीं रख पाए भांग हो गया महाराज केस्री जी का मचन महारानी मा हनमान आपको विश्वास दिलाता है कि सुग्रीव भया को कोई ख्षती नहीं पहुँचेगी हनमान अभी किश्किंदा जाकर सुग्रीव भया को सुरक्षित लोटा लाएगा नहीं हनमान मैं तुम्हें बाली के पास जाने के आग्या नहीं दे सका बाली की बुद्धी पून तह प्रष्ट हो चुगी सारे संसार तुम सब कट मोचन हो हनमान कि तुम इस मा के लिए तुम मात्रोस के लाल हो मुझे तुम्हें स्वयम को संकट में डालने से रोकने का अधिकार है मा, मुझे पे विश्वास कर पिताश्री ने महरानी मा को सुगरीब भया की सुरक्षा का वच्चन दिया था हनुमान इस विश्वास को कैसे जुटला सकता है परन्तो हनुमान सुगरीब की रक्षा करने का क्या और कोई मार्ग नहीं है मा, यदि कोई और मार्ग होता तो हनुमान आपकी आज्या मान कर अवश्य रुक जाता परन्तो यदि आज में नहीं गया तो सुगरीब भया के प्राण संकट में पढ़ जाएंगे आपकी आज्या के बिना हनुमान कुछ नहीं करेगा मा अब मेरा विश्वास कीजिए मा संकट कैसा भी हो मा परन्तो जो उचित है, धर्म उचित है उसका साथ देने के लिए संकटों से संधर्ष कर उन पर विज़े बाने की शक्ती मुझे आपसे ही प्राप्त होती है मा जब मा का अशिर्वाद साथ है तो आपका ये पुत्र कैसे असफ़ल हो सकता है हनमान को आशिर्वाद दीजे मा की मैं शीग रही सुग्रीब भया के साथ आपके पास लोटाओं प्रणाम माता प्रणाम नानी हे प्रणाम फुत्र हनुमान और फुत्र सुग्रीव की रक्षा कीजिये अवश्यवाली हनुमान को शति पहसाने की चेश्था करेगा मुझे उसको लेकर भी उतनी ही चिंता हो रही है जितनी सुग्रीव को लेकर पता नहीं वाली के कुविचार उसको क्या करने के लिए प्रेडित कर दे मेरा हरत है भावी अनिष्ट की कलपना से आतंकित हसुरों की शक्ति प्राप बाली की शक्तिया और भी बढ़ गई मा, सब्भव है कि बहा हनुमान को हमारी सहायता की आवश्रक्ता हो हमें भी केसरी जी को लेकर यता शेकर किश्किन्दा की और प्रसाल करना चाहिए मैं एकनी स्वार्थी कैसे हो गए उत्रमों में विवाशुकर में ही क्या कर बैठी शुत की अवस्ता में हनुमान वाली का बद नहीं करेगा इस स्वच्चन से बांगता है मैंने हनुमान को वाली के समक्ष भेजकर हनुमान की जीवन को एक बड़े संखट में डाल दिया किस विचार में मगन हो हनुमान ओहो समझ गया तुम यही सोच रहे हो ना कि तुमने तु मेरे पिताश्री को किश्किंदा के राज सिंगासन पर पुना स्थापित कर दिया था तो फिर मैं यहां कैसे आसीन हूँ हनुमान मेरे महांतम वाली को मात्रे इसी सिंगासन पर नहीं अपितू समस्त वन राज्यों पर अपना वर्चस्व स्थापित करने का अधिकार है जब भी मेरी इच्छा होगी मा अपनी शक्ती से समस्त वन संके सिंगासन पर स्वयाम को स्थापित कर लूँगा और ऐसा करने से मुझे कोई रोग भी नहीं सकता तुम भी नहीं वाली बहिया हनुमान को इस समय सुगरी बहिया की ही चिंता है कृप्या बता दीजिये की वो कहां है आँ आँ ग्यात है मुझे तो मैं अपने सुगरी बहिया से बहुत प्रेम है ना वाली बहिया आप हनुमान से बड़े है हनुमान आपका आदर करता है वाली बहिया यदि बड़े कुछ अनुचित कर्म करें तो उनको रोकना हम छोटों का भी करतव्य है वाली भाईया इस समय आप मेरी बात को नहीं समझेंगे मैं यथा संभव प्रयास करूँगा कि मैं सुगरीव भाईया की रक्षा कर पाऊं हनुमान आपसे वे नम्र आगरा करता है क्रिप्या बता दीजिए सुगरीव भाईया कहा है वो सुरक्षित तो है अपने सुगरीव भाईया को तुम तो सुरक्षित नहीं रख पाए हनुमान तुमारा सुरक्षा चक्र भी बेर्थ हो गया परन्तु मान्तम वाली के पास पूल ताह सुरक्षित है वाली भाईया मेरे सुगरीव भाईया से बेंट करवा दीजिए मैं स्वायम अपने नेत्रों से उन्हें देखना चाहता हूँ क्यों नहीं इतने अधीर हो नो तुम अपने सुगरीव भाईया से मिलने के लिए पाली तुमें उससे अवश्य मिलवाएगा चलो मेरे साथ सुगरीव भाईया, सुगरीव भाईया कहा है आप? कहा है आप सुगरीव भाईया? सकोशल तो है अपने सुग्रेव भाईया से मिलने के लिए इतने व्यक्र क्यों हो रहे हो तुम अब ही दर्शन हो जाएंगे तुम्हें उनके वाली भाईया शीर बताईये न मुझे उनके चिंता हो रही है बताईये न कहा है वह देखो उस दर्पल को देखो अनुमान अनुमान तुम यहां क्यों आ गए बाली भाईया मेरे साथ तुम्हारा भी अनिश्ट करेंगे अ मुझे इस मायवी दर्पल में पंधग बनाने का हूं का काराण ही है मैं कैसे नहीं आता सुग्रीव भाईया आपकी कठीनाई तूर करना हनुमान का करतव यह है पिताश्री ने आपकी रक्षा करने का वचन दिया है और उस वचन को पूर्ण करने का मैंने प्रण लिया है हां वचन दिया है काका केसरी ने हां कोकट ने बताया था मुझे उस वचन के बारे में सुग्रीव की सुरक्षा का उत्तरदायत मैं लेता हूं मैं वाली के चड़्लों में अपना राज-मुकट रख दूंगा किन्तु सुग्रीव को कुछ नहीं होने दूंगा है प्ऱन जब तुम अपने वचन को अपने ही राज सुमेरू में ही नहीं पूंड कर सके तो फिर यहां महांतम वाली के किशकिंदा के राज में कैसे निभावगे उसे वाली भाईया, मैं सुग्री भाईया को यहां से शीग रही मुक्त कराकर अपने साथ सुमेरू ले जाओंगा ओ, इतना विश्वास है तुमें सोयम पर, तो ठीक है, प्रहास करके देख लो, मुक्त करा लो अपने प्रीय सुग्री भाईया को न, नहीं है अनुमान नहीं हनुमान हनुमान क्या हुआ हनुमान, इस दरपन को देख के इतने विचलित क्यों हो गए तुम जाओ, प्रभेश करो इसमें और रक्षा करो अपने प्रीय सुग्रीव भाईया की परंतों से पूर्व इतना जान लो कि तुम अपनी वर्दानी शक्तियों से इसके भीतर प्रभेश नहीं कर सकते आसुरी शक्तियों से उत्पन माया वी तरपन है ये जितमें मैंने तुमारे प्रीय सुग्रीव भाईया को बंदग बना के रखा है हुआ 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 है नहीं हनुमान सुग्रीव भाईया हनुमान यदि तुम चाहो तो पुना प्रेयास कर सकते हो परन्तु इतना स्मरण रखना कि जितनी शक्ति से तुम इस दरपन से टकराओगे उतनी ही तीडा होगी सुग्रीव को और यदि तुमने अपनी शक्ति से इस दरपन को तोड़ दिया तो उसके साथ ही सुग्रीव भी अपने प्राणों से वंचित हो जाएगा वाली भाईया वाली भाईया आप ऐसा क्यों कह रहे हैं सुग्रीव भाईया को मुक्त कर दीजे मैं आपसे विंती करता हूँ अवश्य मुक्त कर दूँगा परन्तु मुझे उसके लिए तुम्हारी विंती नहीं कुछ और चाहिए वाली भाईया जो आपको चाहिए वो मैं आपको दूँगा परन्तु आप सुग्रीव भाईया का हित मत कीजिए तो ठीक है यदि तुम मुझसे दंद युद्ध करके मुझे पराजित कर दोगे तो मैं सुग्रीव भाईया को मुक्त कर दूँगा अन्य था वो मेरा बंदी रहेगा बोलो करोगे मुझसे युद्ध तुम्हें युद्ध करना ही होगा इसके अतरिक तौर कोई विकल्प शेशी नहीं है तुम्हारे पास नहीं हनुमान हनुमान ऐसा मत करना वाली भाईया पुना तुम्हारे साथ चल कर रहे हैं मेरे साथ आहित होने की चिंता से तुम बचलत मत होना भले ही मेरे प्राण चले जाए हनुमान पदिंगे साथ युद्ध मत करना ऐसा करने से तुम्हारी आधी शक्ती इन्ने पुन रूप से समाहित हो जाएगी और तुम्हारा उन्हें पराजित करना संभव हो जाएगा हनुमान मरकाट मत सुना उसकी बार मेरी युद्ध की चुनोती स्विकार करो और अपने प्रिये चुग्री भाया को मेरे इसमायावी दरपण के बंधन से मुक्त कराकर उनके जीवन की रक्षा करो वाली पुट्रवाली वाली तुमने पुत्र सुग्रीव को इस धरपण में क्यूं बंदग बना के रखा है तुम्हारी मा तुमसे अपने पुत्र से तुम्हारे भाय के जीवन की बिक्षा माग रहेंगे उसे मुक्त कर दो वाली नए कोई मा नहीं है मेरी जेश्चन आपने मेरे उपर असुग्रीव का चुनाओ कर लिया था उसे च्छन मैंने निश्चर कर लिया था कि मेरी मा नहीं रही अब आप मात्र सुग्रीव की मा है मा यह तुम्हारे विवेक को क्या हो गया है पुत्रवाली अपनी मा के भवित्रिस्ने का अपमान कर रहे हो तुम अपनी मा नहीं है यहाँ मेरे राज्य में खड़े हैं आप और यहाँ बिना अनुमती के आपको कुछ भी कहने की छूट नहीं है बस बाली बस राज सिंगासन से लगाओ तो वो मैंने तुम्हें सौब दिया किन्टु तुम मर्यादाओं की समस्त सीमाओं का उल्लंगन कर रहे हो राजधर्म का निर्वा ऐसे नहीं होता पुत्र रसी जल गई परन्तु एठन ना गई इस प्रकार मेरी अवग्या कर आप ये भूल रहे हैं पिताश्री कि आपको उन्हा कारावास ना बेच कर मैंने आप पर दया की है परन्तु यदि आपने महांतम वाली के साथ दिरिष्टता करने का दुस्सास किया तो आपको पुनाबंदी बनाने में मुझे तनिक भी संकोच नहीं होगा माली बहिया ये आप जो के रहे हैं वो अनोचित है बनो का अनादर मत कीजिए अनादर बनो का कर रहा हूँ मैं और करता रहूंगा परंग तू यदी तुम चाहो तो मुझे ऐसा करने से रोक सकते बोलो करोगे मुझसे युद्ध यही एक मात्र मार्ग उपलब्द है तुम्हारे पास जिससे तुम सुग्रीफ की भी रक्षा कर सकते हो और मुझे अपने बनों का अनादर करने से रोक सकते हो बोलो करोगे मुझसे युद्ध मुझे ग्याद था तुम मुझसे युद्ध करने में सक्षम ही नहीं हो जाओ हनुमान जाओ ओजलो जाओ मेरी द्रिष्टी से और अपनी बुद्धी से दुग्रीफ की रक्षा करने का विचार भी ओजल कर दो बूल जाओ कि वो यहां इस मायावी बंदन में बंदी है इसके उल्ष्टी तो अब निश्चत है और यदि मैंने स्यम इसको खंडत नहीं किया तो जल और भोजन के आभाहों से बोशी ग्र ही काल का ग्रास्प बनेगा कोकट ने बताया था मुझे कि तुम्हारे पिताच्री काका केशरी जी ने सुगरीव की माता को उसकी रक्षा का वचन दिया था बूल जाओ उस बचन को मैंने तो यह भी सुना था कि काका केशरी जी ने प्रण लिया था कि यदि वो सुगरीव की रक्षा नहीं कर सके तो वो स्वयम अपने हातों से अपना यह राजबू को टुतार कर मेरे चरणों में रख देंगे इसी खण की प्रतीक्षा थी माहन तम वाली को ओ बिलंब मत कीजिये उतारी अपना राजबू कोट अपने मस्तक से और उसे रख दीजिये यहां माहन तम वाली के चरणों में कोकट यहां आओ जी माहराज ले जाओ इन सब को कारागार में और बंद कर दो काका केसरी जी आप तो अपने वचन पर सदर फिर रहते हैं ना तो फिर इतना सोच विचार क्यों कर रहे हैं आप सुमेरू के राज मुकुट पर आपका कोई अधिकार नहीं है तो फिर उतारी है उसे और रख दीजिये उसे मेरे चरणों पर हाँ हाँ आगे बढ़ी है आगे बढ़ी है काका केसरी जी प्रतीत होता है जैसे दोनों पिता पुत्र को सर्प सुम गया हो क्या हुआ ? आपको विश्वास नहीं हो रहा है कि आपके पुत्र हनुमान ने मेरे समक्ष गुट ने टिक दिया है यदि आपका पुत्र मुझसे युद्ध नहीं करेगा तो आपका बचम तो वैर्थ हो गया ना अब आप मुझसे सुग्रीव की रक्षा नहीं कर सकते तो फिर इतना संकोच क्यों कर रहें आप उतार ये अपना राज मुकुट अन्य था मैं कोकट से भी एकारे करवा सकता हूँ यदि आपके हातों की शक्ती शील हो गई है तो मैं कोकट को अज्या देता हूँ कि वो आपकी साहता करे वो इस राज मुकुट को आपके मस्तख से उतार दे ये अब आपको शोबा नहीं देता बस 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 वाली बहिया रुक चाहिए आपने हनुमान के समक्ष कोई विकल्प नहीं छोड़ा इसलिए हनुमान आप सियत करने के लिए प्रस्तोत है बस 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 बहिया रुक चाहिए आपने हनुमान के समक्ष कोई विकल्प नहीं छोड़ा इसलिए हनुमान आप सियत करने के लिए प्रस्तोत है संकादिक ब्रह्म्हाति मुहीसा, सारत सहीत अहीसा, भेरतिक पाल जहाते कभिकोव्यत केंजसा, तो भीसरतितु ना पीसरतों पचाजरिच्ट। हनुमत सुत है आज्याकारी जनक जननी सम्मान रखारी सब जन के रक्षक हनुमाना रखते शीष निबल कर माना धर्म शान्ति मर्याद रखईया हनुमत जग कर बनत सहया कोई चले मार्ग धर्म के मारुति धर्म योद करे उससे हाहाहा अंतता मेरे शब्दू का कुछ प्रभाव तो पड़ा तुम पर तुम्हारे भीतर साहस का संचार तो हुआ और आप जब हम योद्ध करने ही वाले हैं तो फिर उसके नियम बें स्थापित कर लेते हैं मुझे विश्वास नहीं हो रहा ये सब में यतार्त में देख रहा हूँ पुत्रवाली तुम क्या चाहते हो भोले भाले हनुमान से ये मर्कट हानुमान भुला भाला नहीं है अत्यनत शक्तिशाली है ये और अब इस युद्ध में इस मर्कट को पराजित कर मैं ये प्रमालित कर दूँगा कि मुझ में इससे कहीं अधिक शक्ति है वाली भाईया आप कुछ और सुनना कहना व्यर्थ है हमारा युद्ध होगा ये तो निश्चित हो चुगा है आप उसके नियम स्थापित कर रहे थे इतनी बार अस्विकार करने के बाद अब युद्ध के लिए तुम्हारी उच्चुकता देख कर वाली अत्यंत प्रसंद हुआ सुनो मरकट इस युद्ध के नियम को छेज प्रकार होंगे सर्वप्रथम दोनों ही युद्धा अपने समर्थकों और सयोगियों का चुनाव करेंगे और ये मैं गोशणा करता हूँ कि मैं असुरों का साथ और आप वाली भाया हमारा दुर भाग्ये है हमें तो साथ मिलकर अपनी शक्ती को एकत्रित कर असुरों से युद्ध करना चाहिए था परन्तो उस मायावी ने जब सुग्रीव भाया का भारन किया था तब मुझे आभाज हो गया था कि आप असुरी शक्तियों का साथ दे रहे हैं पुत्र वाली यदि तुम हनुमान से युद्ध करना चाहते हो तो अवश्य करो किन्तु राक्षसों का साथ लेकर अधर्म के मार्ग पर आगे ना बढ़ो पुत्र उसमें तुम्हारा विनाष निश्चित है हाँ वाली भाया आप किसी को भी अपने साथ चुन लीजे परन्तु राक्षसों का धे रभू की कारे में विवधान डालना है और हरी भक्तों को परिशान करने में उन्हें बहुत आनान दाता है ये धर्म के विरुद है मुझे तुम्हारा उपदेश नहीं चाहिए मरकट मैं वही करूँगा जो मेरी इच्छा होगी तुम बताओ तुम किसका साहियोग प्राप्त करोगे मुझे किसी की भी आविशक्ता नहीं है मेरे माता पिता यहां उपस्थे थे उनका आशिर्वाद ही मेरे लिए परियाप्त है उनके आशीश से मुझे बल प्राप्त होता है जिससे मैं संसार की किसी भी शक्ती को परांस्त कर सकता हूँ जैसी तुमारे इच्छा यदि तुम किसी का सायोग ना लेने का निश्चे करने की मूर्खता कर रहे हो तो यह तुमारा निश्चे है परन्तु मैं आशुरी शक्तियों का सायोग पराप करूंगा और यह मेरा निश्चे थेर है नहीं वाले यह न्याय पूर्ण होगा हनुमान के विरुध युद में तुम आशुरी शक्तियों का प्रियोग नहीं कर सकते प्रणाम वायुदेव आप सब का कल्यान वायुदेव यह युद्ध मेरे और हनुमान के मत्य है और इसमें हस्त शैप करने का आपको कोई अधिकार नहीं है वाली तुमने हमारा अपमान किया हमने उसे सुईकार किया किन्तु तुम वायुदेव का अपमान करने का उद्धंड नहीं कर सकते वायुदेव वाली भाया मेरे अग्राच है वो अपनी शक्ति के एहंकार से ब्रामित हो चुके हैं उनके इस व्यवार के लिए मैं आपसे एक शमा मांगता हूँ बस मरकाट बस महांतम वाली किसी से भी शमा नहीं मांगता और तुम्हें उसकी ओर से किसी से शमाय आशना करने की कोई अवश्यक्ता नहीं है अब भी समय है मैं तुम्हें पुनह सचेट कर रहा हूँ अपने एहंकार को त्याद कर धर्मोचित वहवार करो अन्यथा तुम्हारा यह एहंकार तुम्हारे लिए विनाश का कारण अवश्य बने एस युद्ध के परिणाम की प्रतीक्षा कीजिए वायुदेव आपको स्वयम ग्यात हो जाएगा कि कौन विजैई होगा और किसका पतन होगा वाली भाया वायुदेव का अपमान कर आपको कुछ प्राप्त नहीं होगा बताईए इस युद्ध का कोई और नियम है क्या आँ एक अन्तम नियम हमारा यह युद्ध प्रती दिन सूर्य उदै से सूर्यास तक होगा और यह युद्ध तभी समाथ होगा जब हम दोनों में से किसी एक इम्रित्यू या निश्चत पराजय होगी मुझे स्वीकार है वाली भाया तुमने सभी मर्यादाओं का हनन किया है अपने बड़ों का निरादर और तिरस्कार किया है तो हम कैसे विश्वास कर लिए कि तुम्हारा द्वारा निर्धारित किये गए नेमों का तुम उलंगर नहीं करोगे भायुदेव आपके किसी भी प्रश्ण का उत्तर देने के लिए मैं बाद दे नहीं हूँ आप प्रस्थान कीजिए यहां से वाली मैंने तुम्हारी चेतना को जागरित करने का प्रयास चंतु तुमने तेरा भी अपमान की अवश्य ही तुम अपने विनाश की और बढ़ रहे और शिग्र ही तुम्हारे दम का परिणाम तुम्हारे समक्ष प्रस्तुत होगा श्री गुरु चरण सरोज रज निज मन मुखोर सुधार मेरा आशिर्वाद हनुमान के साथ विनाश करेगा वाली अपने समक्षाने वाली प्रतेक फिरोधे शक्ती का मान तम हुमे मरकाट कल सुर्योधे की वेला में हमारा युद्ध और तुम्हारे सर्वराश का प्रारंब होगा वाली बहिया मैं प्रस्तोत हो जाओंगा परन्तु उसके पूर्व आपको वचन देना होगा हमारे इस द्वंध युद्ध के अंध होने तक सुग्रीव भहिया का कोई अनिष्ट नहीं होना चाहिए बस इतनी सी बात विकार है मुझे कोकाट सभी वन राज्यों के वानरों को अमंत्रित करो वो यहां आकर हमारे दंध युद्ध और उसके परिणाम के प्रत्यक्ष दर्शी बने वो अपने नित्रों से अनुमान की पराजय और काका केसरी जी के मुकट को मेरे चरणों में पड़ा हुआ देखें अनुमान अब जितनी इच्छा हो उतना आशीश लेलो अपने माता पितासे कल युद्ध बूमी में तो मैं उनकी आवश्यक्ता होगी अनुमान के माताई आवश्यक्ता माताई आवश्यक्ता युद्ध पना आवश्यक्ता के बामस्ता प्रूम्ग्त शर्णन चेप्स झाल झाल वाली अत्यंत शक्ति शाली है परंतु हन्वान को पराजित करना इतना सहज नहीं इस युद्ध में जिसकी विजय होगी वही सरोशक्ति साली प्रमानित होगा आज महाबली हनुमान और युवराजवाली के मध्य भायंकर युद्ध होने वाला है देखो युद्ध इस्थल के मध्य में इन दोनों की कदाएं रखी हैं और जैसे ही ये उन्हें उठाकर एक दूसरे परवार करेंगे युद्ध प्रारम हो जाएगा युराजवाली के नेत्रों को देखो जैसे ग्रिणा और क्रोध की जौला से धदक रहे हूं अनेक प्रागार के वर्दान मुझ में समाहे दिन अनेको बार युद्ध अस्वीकार कर मुझ से बच्चता रहा है ये मर्कट सुग्रीब की सुरक्षा का उत्तरदायत मैं लेता हूँ अता मेरे जीवित रहते सुग्रीब का कोई आयत नहीं कर पाएगा अनुमान, तुम यहां क्यों आ गए बाली बहिए मेरे साथ तुम्हारा भी अनिष्ट करेंगे तो मेरू के राज मुकुट पर आपका कोई अधिकार नहीं है तो पिर उतारिए उसे और रग दीजीए उसे मेरे चरणों पर बस, बस वाली भाहिया से अनावश्यक यूद करने के लिए विवश है हनुमान सुकरी भाहिया के प्राहन की रक्षा और अपने पिताश्री के वचन को पून करने का और कोई उपाई ही नहीं छोड़ा है वाली भाहिया ने मरकट अब होगा हमारा युद्ध तुम्हारी आधी शक्तियां प्राप्त कर तुम्हें पराजित करने की मेरी इच्छा पून होगी फिर देखता हूँ कौन रोखेगा मुझे समस्तवन राज्यों पर अपना आधी पत्य स्थापित करने से यह कैसा दूर भाग्या है अपने वाली भाईया पर वार करना होगा हनुमान को नहीं मुझे पुना वाली भाईया से अनुरोद कर इस निरथक युद्ध को थामने का प्रयाज करना चाहिए वाली भाईया आप हनुमान के अग्रच है हनुमान आपसे अपार्स नहें करता है वाली भाईया हनुमान आपका शत्रू नहीं आपका मित्र है वाली भाईया हनुमान का ये निवेदन स्वीकार कर लीचे शान्ती पूर्वक एक बार पुनाहा विचार कर लीचे शुग्रीप भाईया को मुक्त कर इस व्यार्थ युद्ध को डाल दीचे डाल दू ये युद्ध जाने दू तुमें यहाँ थे अपने परम्शत्रू को गोयम को सर्वशेष्ट युद्ध प्रमालित करने का अफसर गवादू मरकट मुर्ख समझा है मानतम वाली को ऐसा कदापी नहीं होने दूंगा हमें माहानतम वाली अपने निश्चे पर अटिग है ये युद्ध भी होगा और माहानतम वाली के हाथों तम्हारी पराजय भी पहमकार क्रोद इरशा भर आया रिदय वाली ने कलोशित पाया वाली योध में रचे कुनी थी हनुमत रिदय निश्चल सूनी थी हनुमत वाली से रखते प्रीती वाली मन में बसे कुरीती विश्धर चंदन लिपटे रहते किन्तु चंदन विश्च में नाती वाली में दे भाली रखते रैज बसे भाली में किर्दी वाली में रचे किर्स्लेव थाली में रचे किर्स्दट ऑ में प्राइब कर दिर आड़को बारा प्राइब कर दो प्राइब कर दो उते हैं माता हूं तुम्हारी हनुमार, तुम्हारा हृताय कितना निश्कपट और निर्मल है, जानते हूं कि तुम्हें तुम्हारे ब्राता समान वाली से यूद करने में कितनी वेदना हो रही होगी, किन्तो वाली अपना हठ नहीं त्यागने वाला, अपना अस्त्र उठाओ पुत् ऐच्छारी जो का आई disc अलचाति मेल माल अनगा आई शारीत inherent like भुझाए जो चैनीचो को पुझाए आपनी गड़ा आपनी गड़ाप अता आपने आपने आपनी भाप आपने जबां अता आपने जब आपस आपस आपने जशाए सत्या, यदि वाली पराचित हो गया, तो इसका अंत हो जाएगा, अब यदि वो जीत गया, तो सुग्रीव का बत करेगा। दोनों ही अवस्थाओं, महाराज रिक्षराज जी, पर महाराणी को अपने दोनों पुत्रों से एक पुत्र को खोना ही होगा। मैं हनुमान के लिए बहुत चिंतित हूँ, फिन तो उस मा के दुख की कलपना भी नहीं कर सकता। जिसके दोनों पुत्रों के जीवन संकट में हो, और केबल एक की ही प्राण रक्षा हो सकता। तुम मुझे वच्चन दो कि तुम हमेशा सुभरीत की रक्षा तो करोगे। किन्तु तुम्हारे और वाली के मद्या कभी युद की स्थिती बनी, तो तुम उसका बद नहीं करोगे। महरानी मा, मैं आपको बच्चन देता हूँ, कि आपने जैसा कहा है, वैसा ही होगा। अनुमान, तुम्हें मुझसे युद्ध तो करना ही होगा। तुमारे अंत के साथ ही इस युद्ध का अंत होगा। तुमारे अंत के साथ ही इस युद्ध तुमारे अंत के साथ ही होगा।